नमस्कार दोस्तों, आज के डेट में अपन बात करेंगे सेल की वंस अगेन। दोस्तों आज के डेट की अगर बात की जाए तो एक परसेंट के ऊपर का अपसाइड अभी फिलहाल देखने को मिल रहा है। अभी मैं लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, एक बज के तेईस मिनट का टाइम हो रहा है और अगेन दोस्तों ब्रेकआउट के आसपास है स्टॉक। इससे पहले जैसे ही 124, 125 के ऊपर ब्रेकआउट हुआ, बड़ी बाइंग देखने को मिली। कल की डेट में दोस्तों सेलिंग प्रेशर किस लेवल से आया था? ऑलमोस्ट 138.50 के आसपास से। तो आज की डेट में भी आपने देखा होगा जब सेलिंग के साथ बाइंग आई अगेन डिप पे तो 138.50 के लेवल पर ही दोस्तों रिजेक्शन फेस किया, लेकिन उतनी बड़ी सेलिंग देखने को नहीं मिल रही है। 52 वीक हाई के आसपास ही स्टॉक सस्टेन कर रहा है, तो यहाँ से अगेन ब्रेकआउट की संभावना बनी हुई है। और इसका जो मेजर रेजिस्टेंस बनने वाला है दोस्तों वो बनेगा 150 के लेवल पर, जहाँ से इससे पहले स्टॉक ने डाउन ट्रेंड दिखाया था एक डेढ़ साल एक डेढ़ साल पहले। तो अभी 150 के ऊपर भी स्टॉक ब्रेकआउट कर सकता है, जिस तरह से पूरा सेक्टर ही भाग रहा है दोस्तों। तो ये जो लेवल है जहाँ से डिप पे बाइंग देखने को मिली है, 130 का जो लेवल है ये कभी इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। इसके ऊपर जब तक है दोस्तों तब तक कुछ बड़ी सेलिंग देखने को नहीं मिलेगी। और जो सबसे आखिरी सपोर्ट लेवल रहेगा दोस्तों, इससे पहले जहाँ से गिरावट आई थी, किस लेवल से आई थी? 124, 125 के लेवल से 107 तक का फॉल आया था दोस्तों। इसको ब्रेकआउट दिया है, तो जिस लेवल को ब्रेकआउट किया है ये एक मेजर सपोर्ट का काम करेगा, विच इज़ 124 का लेवल। तो और अपसाइड में अभी मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि बड़ी सेलिंग यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही दोस्तों, ऊपर की ओर स्टॉक सस्टेन होते हुए नज़र आ रहा है। तो इसी लेवल पर नज़र रखना। आज के डेट में भी क्लोजिंग अगर साढ़े तीन बजे तक 138.40, 138.50 के ऊपर अगर देता है इस रिसेंट हाई के ऊपर, तो वैसे कंडीशन में अगेन इसी हफ्ते में बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। उसके बाद जो अगला रेजिस्टेंस फेस करेगा वो करेगा 144 के लेवल पर। 144 के ऊपर ब्रेकआउट के बाद 150 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। 150 के लेवल से दोस्तों बड़ी सेलिंग अगर नहीं आती है तो 150 के ऊपर भी ब्रेकआउट देने की संभावना बनेगी। वैसे बाय सेल या होल्ड की कोई सलाह नहीं है, वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। धन्यवाद।